West Indies versus New Zealand दूसरा ओडीआई मुकाबला। पहले ओडीआई मुकाबले की बात करें, वेस्ट इंडीज आता है, शान से खेलता है और शान से जीतता है। न्यूजीलैंड को बोलता है टी ट्वेंटी में हराया था तो उसका बदला तो लेना था ना, तो ओडीआई में पहला मैच हरा के हमने बदला ले लिया। लेकिन अभी पूरी कहानी नहीं हुई क्योंकि अभी दो ओडीआई मुकाबले और बचे हैं। आपने टी ट्वेंटी की सीरीज अपने नाम पर करी थी तो ओडीआई की सीरीज ना हम अपने नाम पर करेंगे, इसलिए जो दूसरा ओडीआई मुकाबला है ना इसे भी हम आपको हरा देंगे। इसी तैयारी के साथ आए हैं जिससे सीरीज को अपने नाम पर कर सकें। तो न्यूजीलैंड का अच्छा बेटे, मतलब एक मैच हारे क्या, बड़े बड़े सपने, बड़े बड़े ख्याली पुलाव। हमने भी तैयारी करके रखी है कि दूसरे ओडीआई में ना वेस्ट इंडीज से बदला कैसे लेना है, पलटवार कैसे करना है, तो हम भी पूरी तरह से तैयार हैं, हम भी यहाँ पे जीतने के लिए आए हैं। लेकिन आपको पता है ना, जीतेगा तो कोई एक एक हार जाएगा, कौन जीतेगा कौन हारेगा आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए, बस पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए देख डालें। तो चलो फिर जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, क्या सोच रहे हो यार, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को कर दो लाइक, क्योंकि आप लाइक करते हैं ना तो यहाँ दिल पे बात लगती है, इसलिए आपका भाई आपके फायदे के लिए टेलीग्राम पे जान लगा देता है, जान। जिन लोगों ने मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया ना वो बहुत ही फायदे में। आप सोचेंगे अच्छा ऐसा क्या है तेरे टेलीग्राम पे, तो मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी, ज्वाइन करो। तो चार मैचों मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आप यही बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। कोई बात नहीं, अभी कौन सा देर हो गई, जब जागो तभी सवेरा। बस एक चीज का ध्यान रखना, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिया गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करना। तो अगर हम इस मैच की बात करें, फ्राइडे 19 अगस्त इंडिया टाइम अनुसार 11:30 पीएम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। और यह मुकाबला खेला जाएगा केंसिंगटन ओवल ब्रिजटाउन बारबाडोस में। यहाँ के मैदान पे अभी तक ओडीआई के 42 बयालीस मैच खेले गए, जिसमें से टारगेट डिफाइन हुआ 18 मैच में और टारगेट चेज हुआ 24 24 मैच में। यानी यहाँ के मैदान पे ज्यादा मैचों में क्या होता है, टारगेट चेज होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का दो सौ इक्यावन रन। टारगेट चेज की बात करें 235 से नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफाइन की बात करें 270 270 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफाइन हो सकता है। 235 से 270 के बीच में टारगेट होगा, आप समझ जाना। अब ये जो मामला है ना वो बराबरी का है, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। दोस्तों यहाँ के मैदान पे जो मैच होते हैं ना वो मीडियम स्कोरिंग होते हैं, ज्यादा हाई स्कोरिंग देखने को नहीं मिलते। क्यों? क्योंकि यहाँ का जो पिच है ना वो ग्रीन ग्रोस है। ग्रीन ग्रोस होने की वजह से होता है क्या, जो तेज गेंदबाज है ना, जो उनकी बॉल होती है सीम के साथ मूवमेंट करती है, कभी आउट स्विंग कभी इन स्विंग, तो बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, खास करके पंद्रह बीस ओवर जब बॉल न्यू होता है। और पहली इनिंग में पहली इनिंग में और भी ज्यादा मुश्किल होता है, लेकिन जैसे जैसे जो मैच है ना वो आगे बढ़ता जाता है तो जो बॉल होता है ना बैट पे काफी ज्यादा अच्छे से आता है। इसलिए यहाँ पे जो मैच होते हैं ना थोड़ा सा चेज ज्यादा होते हैं यहाँ पे जो मैच होते हैं, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है सेकंड इनिंग में बल्लेबाजी करना आसान होता है, क्योंकि यहाँ का जो पीछे वो ग्रीन ग्रोथ है। और कंडीशन की बात करें तो बैटिंग कंडीशन है, लेकिन शुरू के मैंने बताया ना पंद्रह बीस ओवर जो तेज गेंदबाज होते हैं उनको काफी ज्यादा हेल्प करता है, इसलिए यहाँ पे जो मैच होते हैं ना वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग होते हैं। अगर हम आज की मैच की बात करें तो पावर प्ले में आपको अस्सी से नब्बे के बीच में टारगेट देखने को मिल सकता है। ट्वेंटी ओवर स्कोर की बात करें तो दो सौ चालीस से दो सौ साठ के बीच में आपको देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो वेस्ट इंडीज ने थर्टी सेवन सैंतीस मैच खेला, जिसमें से सत्रह मैच जीता, ट्वेंटी बीस मैच हार गए। मतलब वेस्ट इंडीज अपने घर में इस मैदान पे बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पाता यार, सैंतीस में से बस सत्रह ही जीता है, बीस हार गया। न्यूजीलैंड की बात करें, न्यूजीलैंड ने यहाँ के मैदान पे दो मैच खेले और दोनों ही मैच हार गए। मतलब न्यूजीलैंड तो यहाँ के मैदान पे बिल्कुल फिसड्डी साबित होता है ओडीआई में। वेस्ट इंडीज वर्सेस न्यूजीलैंड की बात करें तो जो न्यूजीलैंड ने दो मैच हारे हैं ना, वो वेस्ट इंडीज से हारे हैं। मतलब West Indies versus New Zealand दो मैच खेला गया और वेस्ट इंडीज दोनों मैच में न्यूजीलैंड को पीट डाला। तो वेस्ट इंडीज कहता है भाई साहब हम किसी के सामने कैसी परफॉर्मेंस करें यहाँ के मैदान पे, लेकिन न्यूजीलैंड जब आप आओगे ना आपकी तो धज्जियां उड़ा के रख देंगे। आंकड़े जो है, Records जो हैं वो यही कह रहे हैं, लेकिन आपको पता ना जो Records होते हैं वो टूट जाते हैं। तो आज के मैच में करंट परफॉर्मेंस के हिसाब से क्या होगा, चलो हम ना यही जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं टीम वेस्ट इंडीज की। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो निकोलस पूरन बोलेगा ना भाई, बड़े दिनों के बाद ओडीआई में इस टीम ने जीत दिलाई है तो चेंज ना करना, क्योंकि इनकी जो पहले मैच में गेंदबाजी रही न्यूजीलैंड के सामने गजब की। जो जैसन होल्डर थे तीन विकेट निकाले, अकील हुसैन तीन विकेट निकाले, बाकी के गेंदबाजों ने साथ दिया, मतलब गेंदबाजी जबरदस्त रही। उसके बाद बल्लेबाजी थोड़ा सा लड़खड़ाई जरूर, लेकिन सामर ब्रुक की जबरदस्त पारी की बदौलत इस मैच को ना, पहला मैच था पांच विकेट से वेस्ट इंडीज अपने नाम पे करता है। मतलब बल्लेबाजी भी ठीक ठाक और गेंदबाजी कमाल की तो थी ही। तो वेस्ट इंडीज क्यों चेंज करेगा, बिल्कुल भी चेंज ना करेगा, क्योंकि इनकी बल्लेबाजी लाइनअप भी तो काफी बढ़िया है। से होप जो कि ओडीआई में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं। काइल मेयर्स काफी टैलेंटेड बल्लेबाज है, सामर ब्रुक्स ने प्रूव करके दिया ही पिछले मैच में। निकोलस पूरन, जर्मैन ब्लैकवुड, मतलब जो इनकी बल्लेबाजी काफी ज्यादा बढ़िया है। गेंदबाजी की बात करें तो जैसन होल्डर की अगुवाई में अकील हुसैन, अल्जारी जोसेफ कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं। केविन सिंक्लेयर को मौका मिला, काफी बढ़िया बल्लेबाजी करी। तो जो वेस्ट इंडीज की अभी जो Playing XI दिख रही है ना, काफी ज्यादा बैलेंसिंग दिख रही है। दोस्तों न्यूजीलैंड की बात करें तो इनको लगा था जैसे टी ट्वेंटी में खेले वैसे ओडीआई में भी खेलेंगे, लेकिन वैसे ना हो पाया और ये मैच हार गए। क्यों हार गए? क्योंकि जो इनकी बल्लेबाजी थी ना कुछ ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंस में आगे। पहले मार्टिन गुप्टिल और फिन एलन की बात करें, बढ़िया शुरुआत मिली, लग रहा था कि काफी आगे तक लेके जाएंगे न्यूजीलैंड की टीम को, लेकिन बढ़िया शुरुआत का फायदा ना उठा पाए। केन विलियमसन कप्तान की बात करें तो इनको भी शुरुआत काफी बढ़िया मिली, लगा कि केन विलियमसन आज तो कुछ कर जाएगा, लेकिन कुछ ना कर पाए। जो शुरुआत अच्छी मिली थी उस शुरुआत का फायदा ना उठा पाए। बाकी टॉम लेथम की बात करें, डिवेन कॉनवे की बात करें तो इनको तो चलने ही ना दिया वेस्ट इंडीज के गेंदबाजों ने। डैरेल मिशेल को फिर से शुरुआत मिली लेकिन फायदा ना उठा पाए। मिशेल सेटनर को फिर से शुरुआत मिली, फायदा ना उठा पाए। मिशेल ब्रेसवेल की शुरुआत मिली, पंद्रह बीस रन बनाए लेकिन फायदा ना उठा पाए, मतलब लंबी पारी ना खेल पाए। तो इनकी बल्लेबाजी ना कहीं ना कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में ढह गए। गेंदबाजी की बात करें, ट्रेंट बोल्ट और टिम साउदी, इन दोनों की जो गेंदबाजी थी वो काफी ज्यादा कमाल की गेंदबाजी रही। बाकी बात करें लॉकी फर्ग्यूसन, तो लॉकी फर्ग्यूसन थोड़ा सा बिखरे बिखरे नजर आए। बाकी के गेंदबाजों की बात करें उतना मौका ही नहीं मिला क्योंकि टारगेट ज्यादा बड़ा था नहीं, वन नाइनटी के आसपास का टारगेट था। वेस्ट इंडीज ने पांच विकेट खोकर हासिल कर लिया था। मतलब गेंदबाजों ने ठीक ठाक परफॉर्मेंस की, बल्लेबाजों को शुरुआत मिली लेकिन उस शुरुआत को बड़ी पारी में नहीं बदल पाए। तो इसका मतलब नहीं हुआ कि ये खराब बल्लेबाज हो जाता है कभी कभी किसी किसी मैच में। तो न्यूजीलैंड भी कोई चेंज ना करेगा, बोलेगा कोई बात नहीं, इसी टीम के साथ उतरते हैं, मैच आ रहे हैं, भरोसा थोड़ी ना आ रहे हैं, इस बार और तैयारी के साथ आएंगे और, और जबरदस्त परफॉर्मेंस करेंगे। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो भले ही वेस्ट इंडीज पहला मैच जीता जरूर है, लेकिन अगर फिर भी हम यहाँ पे देखें जो न्यूजीलैंड की टीम है ना और वेस्ट इंडीज से काफी ज्यादा बेहतर नजर आ रही है। वहीं वेस्ट इंडीज को जो यंग टीम है इसको ना होम कंडीशन होने का थोड़ा सा फायदा मिलेगा, एडवांटेज मिलेगा। लेकिन फिर भी मुझे ऐसा लगता है जो न्यूजीलैंड की टीम है ना वो थोड़ा सा ज़्यादा मजबूत नजर आ रही है। अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच की परफॉर्मेंस की बात करें तो वेस्ट इंडीज ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में बस एक मैच जीता, पांच मैच हारे। जो पिछला मैच जीते ना वही जीते, उससे पहले सारे मैचेज हार रहे थे। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है दो सौ छिहत्तर, दो सौ छिहत्तर ठीक ठाक होता है, लेकिन जबरदस्त नहीं कह सकते। गेंदबाजी एवरेज की बात करें five point five zero, five point five zero भी ठीक ठाक है, ना बहुत खराब कह सकते हैं ना बहुत ही ज़्यादा जबरदस्त कह सकते हैं। न्यूजीलैंड की बात करें तो लास्ट के सिक्स मैच में पांच मैच जीता, बस एक मैच हारा, जो पिछला मैच हारा ना बस वही एक हारा, उससे पहले सारे मैचेस जीत रहा है। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है दो सौ तिरासी रनों का, दो सौ तिरासी ठीक ठाक होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो five point four six, five point four six ठीक ठाक होता है, लेकिन ना बहुत ज़्यादा जबरदस्त कह सकते हैं ना बहुत ज़्यादा खराब कह सकते हैं, मतलब ठीक ठाक है। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो रिजल्ट में जो न्यूजीलैंड की टीम है वेस्ट इंडीज से बहुत आगे नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज की बात करें तो बिल्कुल थोड़ा सा जो न्यूजीलैंड है वो वेस्ट इंडीज से बेहतर नजर आ रही है, लेकिन गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो मामला है ना वो बराबरी का नजर आ रहा है। और अगर हम इन दोनों टीमों की हेड टू हेड Records की बात करें तो इससे पहले सिक्सटी सिक्स छियासठ ओडीआई मुकाबले खेले गए, जिसमें से वेस्ट इंडीज ने इकतीस मैच जीता और न्यूजीलैंड ने ट्वेंटी एट अट्ठाईस मैच जीता, सात मैच नो रिजल्ट रहा। मतलब हेड टू हेड रिकॉर्ड में जो वेस्ट इंडीज है ना न्यूजीलैंड से बिल्कुल थोड़ा सा आगे नजर आ रहा है, लेकिन दोस्तों आगे तो आगे होता है, फिर चाहे थोड़ा हो या फिर ज़्यादा हो। लास्ट फाइव मुकाबले की बात करें तो लास्ट के पांच मुकाबले में वेस्ट इंडीज बस एक मैच जीता जो पिछला, बाकी न्यूजीलैंड ने चार मैच वेस्ट इंडीज को हरा दिया। तो न्यूजीलैंड कहीं ना कहीं डोमिनेट कर रहा है वेस्ट इंडीज को ओडीआई में, मतलब बैक टू बैक मैचेस हरा रहा है। लेकिन पिछले मैच में वेस्ट इंडीज ने न्यूजीलैंड को हराकर प्रूव कर दिया हम कुछ करने आए हैं। तो आज के मैच में क्या होगा, कौन क्या कर पाएगा, चलो यही जानते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें तो ये जो मैच है ना वो fifty fifty, fifty West Indies fifty New Zealand. और दोस्तों मैं अपनी बात करूँ तो मुझे लगता है जो आज का ये मैच है ना टीम न्यूजीलैंड अपने नाम पे कर सकता है। According to me this match will be win team New Zealand. लेकिन आपको पता ना ये क्रिकेट मैच है और क्रिकेट मैच में कभी भी कुछ भी हो सकता है, इसलिए जो फाइनल prediction होगी ना इस मैच की, मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले जो मेरा टेलीग्राम है वहां पे आपको इस मैच की फाइनल prediction मिलेगी। तो मेरा टेलीग्राम आपके लिए ज्वाइन करना बहुत ही जरूरी है। जिन लोगों ने मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया बहुत ही फायदे में। आप सोचेंगे अच्छा ऐसा क्या तेरे टेलीग्राम पे, तो मेरी मत मानिए, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी, ज्वाइन करो। दो चार मैचों में मेरे साथ काम करना, आपको खुद ही पता चल जाएगा। आप यही बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया, कोई बात नहीं, अभी कौन सा देर होगी। अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान रखें, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.